आज हम देखने वाले हैं कि घर पे आप cake कैसे बना सकते हो बिना किसी खास इंग्रेडिएंट का यूज़ किए। अगर आपके पास में कोई भी बेकरी जैसा कोई भी सामान नहीं है घर पे, उसके बाद भी आप एकदम परफेक्ट cake कैसे बना सकते हो, वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी। कोई भी बिगनर अगर इस वीडियो को देख रहे हो तो ये आप भी इस cake को बना सकते हो। बस आपको वीडियो अच्छे तरीके से देखनी है, वीडियो को छोड़ के नहीं जाना है। देखो सात मिनट की वीडियो में अगर आप एक अच्छी से रेसिपी cake की सीख सकते हो बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ में, then must watch recipe है। और ये हम यहाँ पर किसी भी अनहेल्दी चीज़ों का भी यूज़ नहीं करने वाले, हम मैदे का नहीं यूज़ करेंगे, ना ही कोई ऐसे इंग्रेडिएंट का जो जल्दी अवेलेबल नहीं होता है। सिंपल इंग्रेडिएंट से आप देखो कैसे बनाना है आपको cake. सबसे पहले एक बर्तन के अंदर आप थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, आधा कप के आसपास। एक ही बर्तन सेट कीजिए, मैंने इस बर्तन के मेजरमेंट से सारे इंग्रेडिएंट मैं यूज़ करूँगी। तो देखिए आधा प्रॉपर वही बर्तन से आधा मैंने गुड़ का यूज़ किया है। गुड़ जैसे मेल्ट हो जाए गैस का फ्लेम बंद करना है, कोई तार की चाशनी नहीं बनानी, ये पहला टिप बहुत इंपॉर्टेंट है। और अच्छी तरीके से आपको उसको ठंडा होने देना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर मैंने देखो टूटी फ्रूटी का यूज़ किया, आप यहाँ पर काजू बादाम को भी पीसेस में कट कर सकते हो। उसके बाद चावल का आटा, गेहूं का आटा या फिर मैदा कुछ भी लीजिए, इस तरीके से आप इसको मिक्स कर लीजिए ताकि वो cake में अच्छी तरीके से प्रॉपर जाकर बैठेगा नहीं नीचे जाकर, इसलिए हम ये स्टेप करते हैं। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर cake टिन का यूज़ किया, आपके पास नहीं है तो कोई भी भगोना होता है ना घर पे, मोटा तलवे का थोड़ा सा बर्तन, तो आप वो यूज़ कर सकते हो, आप कढ़ाई का यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से आपको बस इसमें अच्छी तरीके से ऑयल लगा लेना है। उसके बाद अगेन आप यहाँ पर चावल का आटा डालिए, गेहूं का आटा या फिर मैदा, इस तरीके से डाल के आप इस तरीके से करिए, अच्छी तरीके से पूरी और फैला लीजिए, जहां पर आपको ना बटर पेपर यूज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आपको एकदम बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, cake निकलेगा, बहुत इजीली निकल जाता है। नेक्स्ट स्टेप की बात करूँ तो जैसे ही एक आपको देखो गुड़ जैसे ठंडा हो जाए ना, आपको एक छलनी की हेल्प से इसको छान लेना है। अगर आपको ऐसा लगे गुड़ की थिकनेस बढ़ गई है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा पानी डाल के छान लीजिए, परफेक्ट रिजल्ट मिलेगा। छानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उसके अंदर होता है कभी-कभी मट्टी थोड़ी बहुत जो रेत होती है ना हल्की फुल्की नीचे आपको दिखेगी, इसलिए छानते हैं हम। उसके बाद वही बर्तन से आधा ही सेम आधे क्वांटिटी में मैंने लिया है दही, घर की दही, फेटी हुई दही का यूज़ किया है, खट्टी नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ का ध्यान रखना है। चम्मच के हेल्प से या फिर अगर इस तरीके से विस्कर है, मथनी होता है ना जैसे हम माठा महते हैं, तो उस तरीके से भी आप कर सकते हो। उसके बाद एक से दो मिनट महना है, मथना है उसको। उसके बाद आपको लेना है ऑयल। ऑयल यहाँ पर देखिए पूरे वो वाले सेम बर्तन से वन फिफ्थ ऑयल का यूज़ किया है।
पाँच में से एक हिस्सा आप चाहो तो वन फोर्थ का भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। बस ऑयल जो आप यूज़ कर रहे हो उसमें कोई स्मेल नहीं होनी चाहिए। मैंने सनफ्लावर ऑयल का यूज़ किया है जिसके अंदर कोई भी स्मेल नहीं होती है। कि सेम बर्तन से मैंने पूरा भर कर इसमें सूजी का यूज़ किया। आप बारीक वाली सूजी लीजिए, मोटी वाली सूजी लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। क्योंकि मैंने दस से ज़्यादा cake सूजी का मैंने ऑलरेडी बना चुकी हूँ। ऑलरेडी दो तीन वीडियोस भी अपलोड है, अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हो जो मैंने शक्कर से बनाया था। अभी देखिए इसको अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए, एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। स्पैचुला है आपके पास तो आप उससे भी कर सकते हो, लेकिन मैं इस वीडियो को बहुत सिंपल बना रही हूँ इसलिए मैंने चम्मच का यूज़ किया है। दस मिनट के लिए सूजी को रेस्ट देने के बाद अभी आप देखिए इसका जो टेक्सचर है वो थिकनेस इसकी बढ़ जाती है, क्योंकि जो सूजी होता है वो ऑयल बोल लीजिए, दूध बोल लीजिए, वो सोक करता है तो फूल जाता है। उसके बाद वेनिला एसेंस मैंने एक से दो बूंद डाला है, नहीं है तो आप इलायची पाउडर डालिए। थोड़ा सा यहाँ पर जो हमने टूटी फ्रूटी यूज़ किया था वो एक चम्मच आप देखिए बेकिंग पाउडर का यूज़ करना है भर के, और आधा चम्मच वही वाले चम्मच से बेकिंग सोडा। और यहाँ पर दूध की बात करूँ तो आप देखिए दूध आपको ज़रूरत के हिसाब से डालना है, इसका कोई मेजरमेंट नहीं है। अभी देखिए थोड़ा सा मैंने दूध डाला है, अगेन एक ही डायरेक्शन में आपको इसको मिक्स करना है। ज़रूरत पड़ेगी अगेन हम थोड़ा सा दूध और डालेंगे। एक ही डायरेक्शन में आपको इसको मिक्स करना है। वीडियो का पर्पस ही यही है कि कोई भी घर पे इस cake को बना सकता है जिनके पास बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं है, सिंपल वे में। अभी देखिए अगेन थोड़ा सा एक चम्मच के आसपास मैंने फिर से दूध डाला, एक से दो चम्मच, एंड अगेन मिक्स करना है। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो उसकी जो कंसिस्टेंसी होती है ना, कुछ इस तरीके से होनी चाहिए। इससे ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। देखिए कुछ इस तरीके से होनी चाहिए कंसिस्टेंसी। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेशन मिलता है आपके वीडियो लाइक करने से। और अगर वीडियो पसंद आती है तो ऑफकोर्स आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना, जिससे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। उसके बाद जो cake टीन है, cake टीन के अंदर आपको क्या करना है, पूरा जो बैटर है उसको ट्रांसफ़र कर लीजिए। बीचों बीच ही आपको cake का बैटर डालना है और जो स्पैचुला है हाथ की हेल्प से या फिर चम्मच की हेल्प से आप इसको निकाल लीजिए जो एक्स्ट्रा है। एंड उसके बाद लास्ट में अगेन गार्निशिंग के लिए टूटी फ्रूटी डालिए या फिर काजू बादाम कट करके डालिए, या फिर कुछ नहीं डालोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरीके से देखिए ये आपको अच्छी तरीके से डाल लेना है। अभी इस तरीके का बर्तन का यूज़ कीजिए या फिर आप कुकर का भी यूज़ कर सकते हो, सीटी निकाल लेना है, ये चीज़ का ध्यान रखना है। इस तरीके से आप देखिए अगर आपके पास है तो लीजिए, या फिर ऐसे प्लेट्स होते हैं ना हमारे घर पे बहुत ही ईजिली, आप ये भी इसको इस तरीके से रख सकते हो। नमक की बात करूँ तो ये मैंने नमक बहुत बार यूज़ कर चुकी हूँ, इसलिए उसका कलर एकदम से चेंज हो गया है। आप फ्रेश नमक लीजिए या फिर नहीं डालोगे नमक तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट वो हीट अच्छी तरीके से देता है तो cake अच्छी तरीके से कुक होता है। तो cake टिन आपको अच्छी तरीके से रख के अच्छी तरीके से कवर करना है और गैस का फ्लेम एकदम से लो पे रखना है। कुछ वजन चीज़ रख दीजिए, भाप नहीं निकलना चाहिए। और अभी आप टाइम भी देखिए, टाइम देखो कम ज़्यादा लग सकता है, तो अभी घड़ी में रात के आप, मैं अभी आपको टाइम दिखा रही हूँ, ग्यारह बज के पाँच मिनट हो रहा है, आप देख सकते हो। अभी आपको इसको कुक करना है। अभी अगेन ग्यारह बज के थर्टी एट मिनट्स हो रहे हैं, तो उस पर मैं इसको एक बार चेक कर लेती हूँ। अब चेक कैसे करना है, एक चम्मच ले लेना है आपको, ये बहुत गर्म होता है, आपको संभल के करना है। चम्मच ले लीजिए या फिर चाकू ले लीजिए, इस तरीके से बीचों बीच आपको इंसर्ट करना है। अगर ये बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन निकलता है, गैस का फ्लेम बंद करना है, उसको ठंडा होने देना है। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाए, आपको अगेन कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि हमने इसको इतनी अच्छी तरीके से ऑलरेडी ऑयल ये सब लगा चुके हैं कि ये बहुत ही ईजिली रिमूव हो जाएगा। चाकू को उल्टे है, उल्टी और से आप देखिए कुछ इस तरीके से आपको करना है। उसके बाद आप इसको पलटी कर दीजिए, बहुत ही ईजिली बिना इवन टैप के देखिए निकल गया है। एंड you can see कि इसके अंदर अच्छी तरीके से प्रॉपर जाली भी बनी है और इसका टेक्सचर बहुत अच्छा है। घर पे आप इस cake को बना सकते हो। आपका ना ये तीस से चालीस रुपए के अंदर ये cake बन के तैयार होता है, चालीस रुपए के आसपास लगेगा और ये बहुत बड़ा cake होता है। आप इस घर वालों के साथ में एंजॉय कर सकते हो। आधे किलो से भी ज़्यादा का cake बनाएं और बहुत टेस्टी लगता है, हेल्दी भी है। हमने यहाँ पर शक्कर का भी यूज़ नहीं किया है। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ऑफकोर्स लाइक कीजिए ताकि यूट्यूब दूसरे लोगों तक भी वीडियो को पहुँचाए। और आप भी ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसी लगी है और नेक्स्ट वीडियो आपके साथ में मैं कौन सा शेयर करूं, डेफिनेटली मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिए ऐसी वीडियोस के लिए। तब तक के लिए।